Hey guys, कैसे आप सभी लोग? I hope यहाँ पे सभी लोग बहुती बढ़ियार होगे And guys, आज मिले के हो the perfect AMOLED smartwatch with Bluetooth calling under 3,500 price bracket वैसे एक ही रूपय आपका बचने वाला है, 3,499 उसके price है, जो है Firebolt Hulk तुम मिर को लगा मार रहा है मुझे And guys, यह जो Firebolt Hulk smartwatch है, इसके अंदर आपको always on AMOLED display धेर सारे और भी features and functions है, 100 plus sports mode आपको देखने मिलते है health tracking parameters बहुत ही accurate है And जैसे मैंने इसे unbox किया ता यहाँ पर मैंने display check out किया Guys, display बहुत ही amazing है, यहाँ पर आपको edge to edge display उन्होंने प्रवाइड किया तो as such na bezels आपको देखने नहीं मिलते है वैसे guys, हर एक aspect के बारे में इस वीडियो में हम discuss करेंगे तो हमारे साथ बने रहे है And अगर आप first time हो Tech Unboxing चैनल पे तो क्या करें है यहाँ जिल्दी से जिल्दी subscribe कीजिए And let's get started Namaskar दूस्तों, मेरे नाम है अभी और आप देख रहे है Tech Unboxing And guys, सबसे पहले यहाँ पर हम करेंगे इसके quick unboxing तो box को open करते हैं सबसे पहले यहाँ पर वो actual smart watch आपको देखने मिलते है And guys, इसकी जो frame है ना completely metallic आपको देखने मिलते है फिर guys, नीचे की तरफ आपको देखने मिलते है इसका magnetic charging cable And यहाँ पर उन्होंने काफी बड़ा सा user manual भी प्रवाइड किया है And finally, यहाँ पर आपको देखने मिलते है additional coupons And guys, इस smart watch का pairing वाला part मैं आपको explain नहीं करूँगा बहुत ही simple pairing process है तो सबसे पहले मैं बात करना चाहत हूँ इसके build quality को लेके तो यहाँ पर हमारे पास black color में smart watch है जहाँ पर उन्होंने completely metallic frame प्रवाइड किया And यहाँ पर आपको glossy finishing के साथ इसकी frame देखने मिलते है Smart watch के right hand side पर यहाँ पर power on button उसी के ऊपर की तरफ उन्होंने mic भी provide किया है Smart watch के left hand side पर यहाँ पर आपको उसका speaker देखने मलते है And पीची की तरफ charging point and sensors And यहाँ पर आपको silicon straps देखने मलते है जो completely replaceable है Plus guys यह जो smart watch है यह है IP67 water resistance So गलती से अगर पानी में smart watch गिर जाती है फिर भी आप यहाँ पर tension मत लीजिए वैसे guys यहाँ पर उन्होंने swimming वाला workout mode इसके अंदर include नहीं किया है So यह मुझे drawback लगा क्योंकि IP67 था So swimming वाला workout mode देना चाहिए था So guys इसके पहले है धेर सारे smart watch हैं इतने कम bezels मैंने किसी smart watch में नहीं देखे So guys almost negligible bezels आपको देखने मिलेंगे Brightness की अगर मैं बात करो तो 515 nits की brightness आपको देखने मिलते है So indoors and outdoors बहुत ही बढ़िया तरीके से इसकी brightness आपको visible हो जाएगी And yes guys always on amulet display तो यहाँ पर आपको always on का feature भी देखने मिलता है So digital हो या फिर analog watch face हो always on watch face यहाँ पर काफी bright आपको देखने मिलेंगे And guys display बाला पार्ट no doubt यहाँ बहुत ही बढ़िया निकल के आता है And guys Bluetooth calling smart watch है अल्डेड हमने इससे test किया है तो अभी आप देखे उस पर्डिकुला footage को Hello Shubham बाई कैसे हो Sir एक्दम बढ़िया आप कैसे हो sir एक्दम बढ़िया आजा Shubham बाई call इसलिए किया है As usual अपना हमेशा का question audio कैसी है Audio एक्दम clear है sir मतलब एक्दम इससे लागरे कि आप phone से बात कर रहे हो So I guess असे लागरे कि आप चाहिद watch या पर TWS यूज कर रहे हो इसके बिन आपको call का भी लगाते हम तो यह अपना watch है यह Firebolt का hulk smart watch है Amoled display वाला मस्त है अच्छा है smart watch तो आज़ो एक काम करो जल्दी आज़ो शूट करते है इसका यह से बिल्पूर पूंचे रहो बाच Okay, thank you So guys, no doubt Bluetooth calling वाला पार्ट यहां पर बहुत ही amazing निकल के आता है और इसका speaker भी काफी loud आपको सुनने मिलेगा Plus guys, यहां पर उन्होंने AI Voice Assistant का feature भी प्रवाइड के है तो बस आपको जाना AI Voice Assistant मेन्यू में यहां पर क्लिक करना है What's the temperature outside? Who is Abhijit Desai? And plus guys, यहां पर AI Voice Assistant feature के help से अब कॉल भी प्लेस कर सकते हो जैसे की Call Shubham Editor Call Shubham Editor So guys, यहां पर आप देख सकते हो, call भी प्लेस हो चुका है And यहां पर display भी होता है And currently यह ring कर रहा है So guys, कुछ इस तरीके से आप यहां पर directly calls को भी प्लेस कर सकते हो And उसी के साथ यहां पर हम directly बढ़ते है Health Tracking Parameters की तरफ तो यहां पर उन्होंने Continuous Heart Rate Monitoring इसके अदर परवाइड किया उसी के साथ यहां पर आपको SPO2 Monitoring भी देखने मिलता है And guys, इसकी जो tracking है ना मुझे बहुत ही जादा accurate लगी But फिर भी guys, intensive test तो यहां पर बनती है तो यहां पर हमने टेबल पर इसे प्लेस किया था And आप देख सकते हो Heart Rate हो गया, SPO2 हो गया Clearly यहां पर आपको prompt visible हो जाता है Wear the smartwatch properly And वैसे guys, इसके अंदर आपको 100 plus workout modes देखने ही मिलते है But guys, यहां पर उन्होंने swimming का workout mode इसके अंदर include नहीं किया But उसके अलवा guys, यहां पर हमने outdoor walking का workout mode उसे test किया था And आप देख सकते हो, यहां पर smartwatch के उपर आपको information देखने मिलते है And similarly guys, application में बहुत ही detail में information उन्होंने प्रोइड किया वो भी chart form में And guys, overall, इस smartwatch को आप as a fitness tracker भी यहां पर यहां पर use कर सकते हो And guys, एक smartwatch में UI जो पांट होता है वो बहुत ही crucial and important होता है And इसका UI मुझे बहुत ही जादा यहां पर smooth लगा So, अभी आप देखिए smartwatch के UI को So guys, यहां पर आप देख सकते हो, always on watch face, काफी bright आपको देखने मिलता है And power on button प्रेस करते है, यहां पर आपको एक slide delay देखने मिलता है Smartwatch turn on होने में जो है roughly guys, 1-1.5 second का यहां पर watch face change करने के लिए बस आपको Long press करके रखने है, ऊपर से नीचे swipe करते है, quick access settings आपको देखने मिलता है डेर सारे widgets यहां पर उन्होंने प्रवाइड के है And यहां पर आपको widget customization का option भी देखने मिलता है And guys, UI वाला part आप देख सकते हो, काफी smooth यहां पर उन्होंने प्रवाइड के है And guys, right hand side में swipe करते है, quick access menu जहां पर recent applications आपको देखने मिलते है And guys, power on button को press करते है, यहां पर आप main menu में जाओगे, जहां पर आपको regular menu देखने मिलता है Heart rate, SPO2 का भी option उन्होंने प्रवाइड के है, यहां पर training में आप देख सकते हो, आपको 100 plus workout modes उन्होंने प्रवाइड के है And guys, यहां पर आपको add workouts का भी option देखने मिलता है, जहां से आप different workouts इसके अंदर add कर सकते हो But इसके अंदर है आपको swimming का workout mode देखने नहीं मिलता है Then guys, नीचे की तरफ आपको वही regular menu देखने मिलते है, calculator का option भी उन्होंने प्रवाइड के, on the go calculations आप कर सकते हो Female menstrual health cycle reminders भी आपको देखने मिलते है And guys, यहां पर settings में आप additional settings कर सकते हो and यहां पर उन्होंने always on watch face का भी option प्रवाइड किया है Guys, notifications की अगर मैं बात करो तो यहां पर आपको quick notifications देखने मिलते है But obvious guys, Bluetooth calling smartwatch है तो जैसे call receive होता है, आप immediately call को answer कर सकते हो smartwatch की help से And SMS भी यहां पर quickly reflect हो जाता है, जहां पर 15 से लेके 20 words का SMS directly smartwatch के अंदर read कर सकते हो So guys, notifications आपको quickly यहां पर reflect हो जाते है But guys, मुझे ऐसे लगता है कि अभी Firebolt ने quick reply का भी options यहां पर add करना चाहिए आगे आने वाले smartwatches में बात करेंगे इसके battery life को लेके क्योंकि guys, Bluetooth calling smartwatch है तो यहां पर कितने MH की battery है ना, वो specifically कहां पर भी mention नहीं है But Bluetooth calling के साथ आप इसे 2 से लेके 3 दिन तक use कर सकते हो And guys, अगर आप यहां पर Bluetooth calling use नहीं कर रहे हो तो 5 से लेके 6 days की battery life आपको देखने मिलते है So guys, battery life वाला part यहां पर बहुत ही impressive निकल काता है बस guys, एक चीज यहां पर धायन में रखना कि जब भी आप always on watch face turn on कर रहे हो ना तो यह दोनों भी factors में आप battery life थोड़ी बहुत कम ही आपको देखने मिलेगी And guys, यह सारी चीजों के बाद अभी हम finally बढ़ते है DAFIT application के UI के तरफ So guys, यह है DAFIT application And सबसे पहले यहां पर धीर सारे widgets देखने मिलते है Continuous heart rate monitoring, SPO2 monitoring Plus guys, यहां पर हमने outdoor walking किया था उसकी complete detail में information यहां पर आपको देखने मिलते है 23 minutes का किया था 1.1 km steps भी आपको देखने मिलते है Chart form में यहां पर information उन्होंने heart rate की भी आपको provide किये फिर guys, यहां पर more menu में आप देख सकते हो Smart watch connected है, battery life आ चुकी है Watch faces का आपको option देखने मिलते है जहां पर उन्होंने customizable watch face भी इसमें provide किया और यहां पर आपको online धीर सारे watch faces देखने मिलते है डिरिकली आप download करके इन्हें sync कर सकते हो फिर guys, यहां पर उन्होंने notification का भी option प्रवाइड किया फिलाल मैंने call and SMS को enable किया different application के notification को आप enable कर सकते हो फिर guys, यहां पर alarm, camera shutter, favorite contacts, other settings में यहां पर time format हो गया race to wake, water drinking reminders, heart rate warning, weather forecast, female menstrual health cycle reminder and finally firmware upgrade so guys, typical dark wit application UI आपको इस application में देखने मिलता है so वैसे तो guys, हर एक aspect के बारे में इस particular smart watch के बारे में हमने यहां पर discuss किया जो है firebolt hulk and guys, इसका जो display वाला पार्ट है बहुत ही amazing लगा मतलब अभी भी आप देख सकते हो, always on display आपको clearly visible हो जाता है and UI भी बहुत ही जादा smooth आपको देखने मिलता है edge to edge display है, bluetooth calling वाला पार्ट भी बढ़िया है sports mode में सिफ swimming का workout mode आपको देखने नहीं मिलता and guys, थोड़ी time के लिए introductory offer के तो और पे launch price है क्योंकि regular pricing है थोड़ी बहुत जादा होने वाली है so अगर आप plan कर रहे हो, तो अभी launch price में ही इसे purchase कीजिए and link description है and guys, बस यही था आज का वीडियो, I hope आपको वीडियो पसंद आगा अगर आपको बड़े पसंद आता है तो please इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी टेक्रेलेटर अन्बॉक्स इंके लिए please subscribe पीजिए आमारे चानल को और दोस्तों और एक important बात, please मैंने Facebook पेज और Instagram पेज भी लाइक कीजिए तो दोस्तों मलते अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद